लग नहीं रहा होगा, मगर यकीनन ऐसा होगा कि शांताराम सुरक्षित दरबार से बाहर आ जाएगा। चाहे युवराज खंडेराव कितना भी गुस्सा करें, कुछ भी करें, मगर शांताराम पर आंच नहीं आएगी, वो दरबार से सुरक्षित बाहर आ जाएगा। सज़ा बहुत कड़ी मिले ना मिले, मगर उसका बाल भी बांका युवराज खंडेराव नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि देवी अहिल्या वहाँ पर है और उन्होंने कहा था कि ये भारतीय नारी है, कृष्णा भारतीय नारी है और भारतीय नारी के लिए उसका पति उसका परमेश्वर होता है, वो चाहे कैसा भी हो उसका सब कुछ बस वही होता है। जब देवी अहिल्या कहती हैं कि कृष्णा भी उन्हीं नारियों में से एक है जिसे सिखाया गया कि पति चाहे कुछ भी करे और परिवार चाहे कैसा भी हो, मगर परिवार का मान सम्मान आपने बनाए रखना है, उसकी इज्जत को नहीं रोलना है मिट्टी में। तो बस वही काम वो कर रही थी। हाँ, जब बात बेटी पर आ गई तो उसे बोलना पड़ा, मगर यहाँ पर जैसे ही तलवार उठती है युवराज खंडेराव की और गर्दन पर जा लगती है शांताराम के, तो बिलख उठती है, तड़प उठती है और कृष्णा नहीं, कृष्णा के अंदर की पत्नी युवराज के चरणों में गिर जाएगी, हाथ जोड़े कहेगी कि मेरे पति को कुछ मत करो, इसकी जान बख्श दो, क्योंकि कैसा भी है जैसा भी है उसका वो पति है। यहाँ बेशक भरे दरबार में कृष्णा पर हाथ उठा दिया हो शांताराम ने, उसके पति ने, मगर वो बताएगी कि पत्नी क्या होती है और पति और पत्नी का रिश्ता क्या होता है, तो शायद थोड़ी बहुत बात समझ में आ जाएगी शांताराम की जो अभी तक नहीं आई थी। हालांकि उम्मीद नहीं है कि उसे समझ में आएगी, क्योंकि कुछ इंसान हैवान होते हैं इंसानों की शक्ल में। शांताराम फिलहाल उन्हीं में से एक लग रहा है, लेकिन उसे भड़काया भी गया है गुन्नू जी द्वारा, जो सच सामने नहीं आएगा। खैर बात ये कि अब युवराज खंडेराव उसे कहेंगे, देवी अहिल्या भी कहेंगी कि देखो तुम्हारी जान बख्शी जा रही है। क्यों? क्योंकि तुम्हारी पत्नी ये कह रही है। और हो सकता है कि फिर वो माफ़ी भी मांगे अपनी पत्नी कृष्णा से भी, बेटी गोमती से भी, स्त्री जाति से भी, देवी अहिल्या से भी और भरे दरबार से भी, और प्रण करे कि कभी ऐसा नहीं करेगा। और वो समझ गया है सज़ा का हकदार वो है, सज़ा प्राप्त करेगा, उस सज़ा को प्रायश्चित के तौर पर काटेगा और उसके बाद में जब वापस घर जाएगा तो पत्नी के साथ में, बेटी के साथ में सुखपूर्वक रहेगा और एक अच्छे पति का जो फ़र्ज़ होता है, अच्छे बाप का जो फ़र्ज़ होता है वो निभाएगा। और युवराज खंडेराव उसे ये चीज़ समझा देंगे, क्योंकि उन्होंने पहले ही कहा था, देवी अहिल्या जब दरबार में नहीं आई थी, कृष्णा भी दरबार तब तक नहीं पहुंची थी, सिर्फ गोमती आई थी। गोमती को कहा था उन्होंने कि तुम्हारे बाबा भी अच्छे पति बनेंगे, अच्छे बाबा बनेंगे, हम ऐसा करेंगे। तो यहाँ पर युवराज खंडेराव गुस्सा हो गए हैं। देवी अहिल्या ने कोशिश की है एक पापी को सज़ा दिलवाने की, मगर एक पत्नी अपने पति का मर्म समझती है और कृष्णा अपना धर्म निभाएगी। पति पर जब आँच आती दिखे तो खुद कटने को तैयार हो जाएगी और ये बात शांताराम को समझ में आ जाएगी, इसलिए वो बच जाएगा। क्योंकि कृष्णा और गोमती के चेहरे पर मुस्कुराहट तभी आएगी जब शांताराम अच्छा इंसान बन जाएगा। और इसलिए मुझे यही लगता है कि देवी अहिल्या और युवराज खंडेराव यही चाहेंगे कि वो अच्छा इंसान बने, बेशक सजा काट कर आए, कम हो के ज़्यादा, उसे गलती का एहसास हो चुका होगा और दरबार में यही फैसला होगा। बाकी आपको क्या लगता है बताइएगा, क्योंकि होना तो यही चाहिए। बाकी चाहने को तो क्या होता है, चाहिए तो ये भी कि गुन्नू जी को जल्द से जल्द सज़ा हो, पर्दाफाश हो उनके षड्यंत्रों का, और तलवार शांताराम पर नहीं, गुन्नू जी की गर्दन के आर पार होनी चाहिए युवराज खंडेराव की, मगर चाहिए हो तो नहीं रहा। खैर देखिए, ये बात हमें ये तो सिखाती है कम से कम सामने वाला चाहे कैसा भी हो, हमें अपना धर्म नहीं छोड़ना चाहिए, अपना कर्तव्य नहीं भूलना चाहिए, हमेशा अच्छा ही करना चाहिए, चाहे हम किसी के साथ भी किसी भी रिश्ते में हों, अपना फ़र्ज़ हमेशा निभाना चाहिए। और सुना होगा अक्सर हम कह देते हैं कि जिससे प्यार होता है उसी से लड़ाई होती है, मगर जिससे प्यार होता है उसे एहसास भी तो करवाना चाहिए कि हाँ प्यार है। हमेशा ये नहीं कि लड़ते हैं झगड़ते हैं तो प्यार है, नहीं, प्यार है तो प्यार से रहिए बिना।